चलो अब हमने राउंड वन में क्लास इलेवेंथ का रेगुलर syllabus कंप्लीट करा। अब एक्चुअली है और इंटरेस्टिंग जर्नी। तो अब ऑनवर्ड शुरू है कंपटीशन वाला part, IIT JEE mains advance दोनों की प्रिपरेशन बहुत रिगरस। तो केवल इस बात का ध्यान रखना कि जो जैसे जैसे काम करवाया जाए उसको रिलीजियसली फॉलो करना। रिलीजियसली फॉलो करने का मतलब क्या होता है कि मुझे बीच में if and but नहीं चाहिए। और सारी गड़बड़ कहां पे होगी, अगर गड़बड़ कहां पे होती है कि एक बच्चा अपना ड्रीम छोटा कर लेता है, अपना विजन नहीं बढ़ाता। उसको लगता है कि अगर मेरे साथ वाला बच्चा अगर हंड्रेड परसेंट काम कर रहा है तो मैं थोड़ा बहुत करूंगा तो मेरा उससे थोड़ा सा बेकार रैंक आ जाएगा। पर एक्चुअली ऐसा नहीं होता। सेम क्लास में बैठे मेरे पास बच्चे का रैंक अगर मान लो एक का अगर मतलब बिल्कुल single digit double digit all India rank अगर गया तो उसके साथ बैठे बच्चे का रैंक लाखों में गया। तो मतलब दोनों को काम मैंने एग्जैक्टली सेम कराया, सेम तरह के प्रोसेस पे, सेम तरह के रिगर पे दोनों के साथ काम हुआ। पर गड़बड़ कहां पे हुई कि एक बच्चे ने उस प्रोसेस को प्रॉपरली फॉलो करा, दूसरे वाले को लगा कि मैं थोड़ा बहुत करता रहता हूं मेरा काम चल जाएगा। पर याद रखना कि ये पूरा प्रोसेस एक्चुअली अपना दिमाग चेंज करने का प्रोसेस है। It is a life long learning. जितना अभी हम लोग जितने सिस्टमैटिकली काम करेंगे लाइफ में, this would help you always, हमेशा। मतलब जैसे अब मेरे साथ स्टूडेंट्स कनेक्टेड हैं जो कि पंद्रह पंद्रह साल पहले पढ़े हुए हैं, पंद्रह साल बीस साल, और वो अभी भी आके अपने आप डिस्कस करते हैं। And this is something which you would remember always कि जो अभी हम लोग के माइंड को सोचने का पैटर्न बनेगा ना, this would be really amazing. पर ये तो है इंटरेस्टिंग पार्ट। जो ज्यादा इंटरेस्टिंग बात है वो ये कि इसमें काम खुद करना पड़ेगा। हर दिन अब हम लोग का दिमाग हमें नए तरीके से पुश करेगा, तो हमारे दिमाग की बाउंड्रीज ब्रेक होंगी। तो जब वो ब्रेक होंगी ना तो हर दिन हमारा मन कहेगा कि आज काम ना कर, वही गड़बड़ है, वो नहीं होने देना। काम चाहिए रेगुलर। जिस दिन टेस्ट है, टेस्ट की प्रिपरेशन रिगरसली होनी चाहिए। तो अब maths में याद रखना कि अब अपनी जर्नी बिल्कुल अलग तरीके से ट्रैवल करनी है। तो थ्रू TruMath जो काम पहले मैं भी क्लास में करवा सकता था इन एन ऑफलाइन क्लास, उससे कहीं गुना ज्यादा, मतलब कम से कम थ्री टाइम ज्यादा हम काम करने वाले हैं in the next three months. तो उस काम का एडवांटेज लेने की करना। तो अगर मान लो कई बच्चे जैसे आके मेरे से बात करते हैं कि मेरा फ्रेंड एट से तैयारी कर रहा था maths की, मतलब iit की प्रिपरेशन कर रहा था, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अगले छह महीने, मतलब जो अभी वाली जो जर्नी है, पहले तो ये वाले थ्री मंथ्स, उसके बाद फिर नेक्स्ट दिसंबर तक, अभी नवंबर, अभी से लेके बिल्कुल ट्वेल्थ के दिसंबर तक, this is the target. हम किसी भी प्रोसेस से बहुत आगे निकल जाएंगे। पर अकेला काम क्या है कि जो पहले ये वाले नेक्स्ट थ्री मंथ्स हैं, इसमें अपनी रिगर, अपना डिसिप्लिन बनाओ।
तो अब maths में एक्चुअली गड़बड़ कहाँ पे है कि जो हमने स्कूल के syllabus में करा, बहुत ज़्यादा काम करा, रेगुलर टेस्ट दिए और अपने आप को राइट तरीके से पुश करा कि हमें कैसे सोचना है, पर वो जो पुश है वो अभी 10 से 11 तक की जर्नी थी, 11 से आगे कंपटीशन की जर्नी फिर बिल्कुल अलग है। तो अब जो मजेदार काम है ना वो एक्चुअली अब है, जहां पे हमें हर क्वेश्चन में हर दिन याद रखना, याद रखना, ये लाइन बार बार सुनना कि हर दिन हमारा दिमाग हमें बोलेगा कि नहीं यार तेरे से नहीं होगा। हमें उसी को ही ब्रेक करना होता है कि देखो इस बात को समझो, मैंने बहुत इंटेलिजेंट बच्चे देखे हैं जो कि केवल इसलिए रह गए क्योंकि उनका डिसिप्लिन राइट नहीं था। और इंटरेस्टिंगली मैंने एवरेज बच्चे देखे हैं जो कि बहुत डिसिप्लिन जोन में बहुत बढ़िया रैंक ले गए हर साल। एंड we, मतलब me as a teacher and जो मेरे साथ भी हैं, we know कि हम बड़े पॉजिटिवली सरप्राइज होते हैं कि जस्ट because of his और हर हार्ड वर्क वो इस लेवल तक अपने आप को पुश कर गए। तो याद रखना कि इस पूरी जर्नी में जो सारी, सारा गेम चेंजर है वो एक्चुअली प्रॉपर हार्डवर्क का रोल है। और उसका अब और ज्यादा एडवांटेज कहां पे बनेगा? Through this process of TruMath. देखो क्यों, जब क्लास में पहले जब अगर मान लो कभी काम अगर होता था तो किसी बच्चे ने अगर सोचो कि कुछ अगर मिस कर दिया, मान लो मैंने क्लास में कुछ बताया और वो मिस कर गए, तो उस बात को दोबारा सुनने का मौका नहीं होता था। अब है, मान लो मैंने क्लास अगर TruMath पे कोई करवाई, तो चलो पहले ये देखते हैं कि हमने टॉपिक्स कौन-कौन से करने हैं। तो कंपटीशन बैच में जो पहला बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमने करना है वो फिल करना है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का गैप। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो पहला टॉपिक हम लोगों ने करना है जो कि बहुत डिटेल में डिस्कस होने वाला है, that is coordinate geometry. तो अब कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हमने उसका बेस बिल्ड कर लिया, straight line, circles, parabola, ellipse, hyperbola का हमने स्कूल के syllabus में अभी केवल बेस बिल्ड करा है, पर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में अभी बहुत सारी स्टोरी और है, बहुत सारी स्टोरी और है, और ये अराउंड 10 से 15% हमें आना है फर्दर IIT में, मेंस में भी और एडवांस में भी। तो हमारा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री 100%, 100% ये अभी प्रिपेयर होना चाहिए हमारी प्रिपरेशन की जर्नी में, जो कि हमारा हो जाएगा कह लो in the maximum in the next 1 month, उससे कम भी टाइम लग सकता है, पर इस एक महीने में आपकी स्टोरी चेंज होनी शुरू हो जाएगी। तो बस इस बात का ध्यान रखना कि कोई भी सिली एक्सक्यूज ना देना। मतलब मुझे ऐसे की सिली बातें नहीं पसंद कि एक बच्चा बोले कि मेरे स्कूल में ये एग्जाम है, मुझे मम्मी ने ब्रेड लाने भेज दिया तो आज मेरा काम करने का मन नहीं करा। तो उस जोन में ना फंसना, जो काम मिला है वो करना ही करना है, कंपल्शन है, ये अब आपका काम है, ये मेरा काम नहीं है, ये आपके पेरेंट्स का काम नहीं है, ये आपका काम है। तो ये कंप्लीट चाहिए ही चाहिए। अब जैसे मान लो कि क्लास डिलीवर होनी चाहिए, this is my task, तो वो डिलीवर होती है।
वैसे ही दिस इज योर टास्क कि जो काम मिलता है वो कंप्लीट करना है। ये आपकी लाइफ में कुछ भी और होने वाले काम से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसको 100% फर्स्ट प्रायोरिटी है। उसके बाद चाहे किसी कजिन की मैरिज है, चाहे किसी की भी मैरिज है, चाहे कुछ भी है, मुझे ये काम कंप्लीट चाहिए। तो बिल्कुल इस बात का ध्यान रखना, this is the first leg. Straight line, circles, parabola, ellipse, hyperbola, हर एक टॉपिक में स्कूल के सिलेबस के आगे की बहुत सारी जर्नी है, तो वो हम सारी कंप्लीट करेंगे। शुरू हमने कोऑर्डिनेट से करना है। इसी के साथ जो नेक्स्ट स्टोरी है वो है कॉम्प्लेक्स नंबर्स। कॉम्प्लेक्स नंबर्स में, कॉम्प्लेक्स नंबर्स में जो हमने स्कूल के सिलेबस में करा वो एक्चुअली समझो कि अभी 10 से 15% पोर्शन ही है। हमने ten, ten fifteen percent portion करा हुआ है जस्ट अभी। स्कूल के सिलेबस में हमने एक्चुअल कॉम्प्लेक्स नंबर्स का बस इतना सा पोर्शन करा हुआ है। तो कॉम्प्लेक्स नंबर की जो रियल स्टोरी है ना वो अब आएगी, और इसके भी हमें कॉम्पिटेटिव एग्जाम में मेंस में समझो कि एक क्वेश्चन कॉम्प्लेक्स नंबर्स का आ जाता है, तो आउट ऑफ 25 क्वेश्चंस एक क्वेश्चन अगर कॉम्प्लेक्स नंबर का आ गया तो हमें समझ में आता है कि 4% पेपर कॉम्प्लेक्स नंबर है। अगर 25 क्वेश्चंस का पेपर अगर होगा और एक क्वेश्चन अगर कॉम्प्लेक्स नंबर्स का आ गया तो 4% पेपर में weightage sort of complex numbers की है, और ये एक, एक तरह से गिवन ही है कि ये आना ही आना है। एडवांस में भी इसका एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन आ जाए या पैसेज आ जाए तो बहुत ऑर्डिनरी बात है। तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इलेवेंथ की जर्नी में हमारा जो सबसे पहले बहुत बड़ा फोकस है वो इन टू टॉपिक्स को कंप्लीट करने पे। अब देखो दोनों बातों में फर्क है। कुछ बच्चे तैयारी करते हैं जैसे इंसाइक्लोपीडिया बना रहे होते हैं कि टच करा, टच करा, हाँ हाँ मैंने नाम सुना हुआ है, वैसे मत करना। अब इस बात का एडवांटेज है जो कि मैं भी पहले कभी नहीं करवा सकता था कि क्लास की तरह अब अगर मान लो किसी बात में अगर फंसते हो उसी क्लास को फिर से अटेंड करो। This is the biggest tip कि अगर मान लो कोई बात पहली बार में फंसी, बिल्कुल पर उसके, उसको लेके वरिड नहीं होते, उसी क्लास को फिर से अटेंड करो एंड उसी क्वेश्चन को दोबारा अपने आप लिख के देखो कि क्या अब अपने हाथ से लिख के सॉल्व कर पा रहे हो। जस्ट बिलीव मी कि जब उसको अपने हाथ से सेकंड बार भी लिख के अगर सॉल्व कर लोगे ना तो आई एम हैप्पी। मतलब अगर मान लो पहली बार में नहीं कर पाए तो वरिड होने की जरूरत नहीं होती। सेकंड बार में भी अगर उस क्वेश्चन को कर दिया तो भी आई एम टेलिंग यू कि आपका पेपर वाला क्वेश्चन सॉल्व होना शुरू हो जाएगा। क्योंकि गड़बड़ क्या होती है कि एक बच्चे का अगर जैसे पहले क्या होता है कि क्लास में आए, कोई क्वेश्चन मैंने दिया और वो नहीं कर पाए तो हमें लगता है कि हमें नहीं आएगा। अब, अब वहां पे गिव अप नहीं करना, there is no peer pressure, आपके साथ कोई बच्चा नहीं बैठा हुआ। अब, अब अपनी इंप्रूवमेंट पे हो अपने लिए, तो उसको रिवाइंड करो, उसको रिवाइंड करो या उस क्लास को फिर से अटेंड करो after a gap of let's say one day, और फिर देखो कि क्या अब मैं बोल पा रहा हूं।
और असाइनमेंट वाले क्वेश्चंस कॉरेस्पॉन्डिंगली करो, उनके डिस्कशन भी आएगी साथ में, तो वो अपने आप वो प्रोसेस हमें एक्चुअली बातें आनी शुरू हो जाएँगी। तो जब, जब मैंने बोला कि कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हम कंप्लीट करेंगे तो इट मीन्स कि कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में किसी भी डेप्थ का कोई भी क्वेश्चन अगर आए तो वो हमसे सॉल्व होना चाहिए, वो है पर्पस। कहीं भी हमें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का क्वेश्चन नजर आए और एग्जैक्टली इस प्रोसेस को फॉलो करना है। साथ में कई बच्चे रेगुलर syllabus में भी पूछते रहे, अभी भी पूछेंगे कि क्या हमने अलग से कोई बुक लेनी है, तो actually right at this moment the answer is no. Otherwise आप लोग वैसे सेंगेज के बुक्स कई बच्चे साथ में लेते हैं एंड वो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते हैं, पर मैंने एक्चुअली जो साथ में असाइनमेंट्स देनी है दैट वुड कवर एवरीथिंग। तो स्पेसिफिकली कुछ और करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इसी में बहुत ज्यादा काम होगा। तो next 3 months would be very very grilling, जिसमें पहले दो टॉपिक्स जो हैं वो ये हैं। तीसरा जो टॉपिक है दैट इज trigonometry. Trigonometry का एक तरह से एक राउंड तो मैंने थोड़ा सा टच करवाया, तो अब काम क्या होगा कि अब उसी के कंप्लीट टेस्ट होने शुरू होंगे जो 11 क्लासेस हम लोगों ने अटेंड करी, कुछ ने करी, कुछ ने भी मिस भी करी, पर I wanted कि एक बार वो राइट तरीके से पुश शुरू हो जाए। तो trigonometry फिर से हम लोग जाके रिवाइज करेंगे। अब इसकी बहुत सारी असाइनमेंट्स आएँगी, उनको भी पैरेलल कंप्लीट करना, टेस्ट देना। तो trigonometry एक्चुअली कंपटीशन में ये बहुत एग्रेसिव टॉपिक नहीं है एक्चुअली। इसमें ट्रिग्नोमेट्रिक, अ, इक्वेशंस में और प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल्स पे रिलेटेड क्वेश्चन बन जाते हैं, पर स्टिल trigonometry पता है कैसे का टॉपिक है कंपटीशन में। जैसे मैंने क्लास में भी बोला है कि it is a learning by doing topic, कि जैसे जैसे हम करते जाते हैं ना, तो जो iit में भी क्वेश्चंस आए हुए हैं ना, वो हमें, हम देखते ही पहचान जाते हैं कि ये वो क्वेश्चन आ गया जो कि सॉर्ट ऑफ आर डी शर्मा वाला ही है, या हमारी नोन बुक्स में, या जो मैंने क्लास में करवाए, या जो असाइनमेंट में दिए, वही हमें हल्की सी उस, उसके फेस को चेंज करके वो iit में पूछ लेते हैं। तो trigonometry बहुत पैनिक करवाने वाला टॉपिक नहीं है, याद रखना। रेगुलर syllabus जब हम लोग trigonometry का करते हैं वो ज़्यादा, बहुत बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त जोर लगवाने वाला है। तो रेगुलर syllabus में trigonometry में जितना काम करा, कंपटीशन में trigonometry उतनी ज़्यादा नहीं है, इस चीज़ को ध्यान में रखना, क्योंकि रेगुलर syllabus वाला काम हमने बहुत ज़्यादा करा हुआ है, पर हमें वो आना चाहिए, वो बहुत काम का है। तो trigonometry जब भी कभी मैं रिवाइज करने को बोलूं, तो अगर रेगुलर syllabus वाली क्लासेस में भी जो एंड वाली क्लासेस और टॉपिक्स में, उनको एक बार गो थ्रू करना, या जब कभी रेगुलर syllabus का trigonometry का टेस्ट लूं तो याद रखना कि वो रेगुलर syllabus के रिवीजन को आप लोग साथ में कंपटीशन के लिए भी कर रहे हो एक्चुअली, ऐसे सोच के करना। तो ये, ये मेन प्रोसेस है। इसके बाद नेक्स्ट कहानी है बाइनोमियल थ्योरम।
बाइनोमियल थ्योरम में हमने स्कूल के syllabus में, स्कूल के syllabus में अभी थोड़ा सा पोर्शन करा, हमने एक लेग समझा बाइनोमियल थ्योरम का। इसमें अभी बाइनोमियल थ्योरम में बहुत ज़्यादा अभी चीज़ें और हैं डिस्कस करने वाली, जो कि हम लोग अब डिस्कस करने वाले हैं। जो मेन स्टोरी है वो है बाइनोमियल थ्योरम में कोफिशिएंट से रिलेटेड क्वेश्चंस की। ये बहुत साल पहले पहले स्कूल के syllabus में होता था कोफिशिएंट से रिलेटेड क्वेश्चंस, वो अब हटा दिए गए हैं। तो अब लेकिन कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में हैं, तो ये पूरा प्रोसेस भी हमने अभी डिस्कस करना है अभी साथ साथ। पर इस बार बार इस बात को सुन रहे हो, मेन काम याद रखना, मेन काम है कि जो सारा काम हमें मिले उस काम में डिसिप्लिन नहीं छोड़ना। इनफैक्ट अगर अब अगर मान लो कि कहीं पे भी अगर फंसते हो तो साथ साथ जैसे अब ग्रुप पे या मेरे से अलग से क्वेश्चंस पूछ के उसको डिस्कस करा करना कि मैं इस जगह पे ब्लॉक्ड हूं तो मैं एग्जैक्टली इसके लिए क्या करूं, तो एग्जैक्टली साथ साथ उसको बताना कि मैं यहां पे ब्लॉक्ड हूं, तो उसका सोल्यूशन बन जाएगा साथ में। और इस माइंडसेट के साथ तैयारी रखना कि मेरा अल्टीमेटली रैंक बनना ही बनना है। उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि मेरी प्रिपरेशन राइट हो, रैंक वुड जस्ट फॉलो। चलो next is binomial theorem, next would be progressions. Progressions में हमने एपी, जीपी इसको बहुत डिटेल में डिस्कस करा होता है रेगुलर syllabus में। जो मैंने असाइनमेंट्स वगैरह दी उसमें वैसे मैंने एचपी के भी क्वेश्चंस डाले थे और स्पेशल सीक्वेंसेस। तो इन इस टॉपिक में ना जो अकेला गैप है फिल करने का, जो अकेला गैप है कंपटीशन में फिल करने का, वो है केवल इनइक्वालिटी से रिलेटेड। इस पे क्वेश्चंस हमने नेग्लिजिबली करे हुए अभी, A M greater than G M greater than H M. तो इस पे अभी काफी वैरायटी अभी और डिस्कस होने वाली है, तो ये होगी और इस पर डायरेक्टली असाइनमेंट्स आएंगी। इसमें थ्योरी नहीं है खास करने की, थ्योरी एक्चुअली हमने कर ली, एक आधा टॉपिक है, जैसे एक चीज होती है एजीपी, ये हमने करना है, पर इसकी एक आधी एक क्लास लगेगी, उसमें सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा। तो मेन काम इस टॉपिक में क्या है, क्वेश्चंस, trigonometry और progressions. This is a learning by doing thing. ये कर करके हमारे माइंड में बिल्कुल एग्जैक्ट पिक्चर बन जाती है। जो क्वेश्चंस वो इसके कंपटीशन में देते हैं वो इन जनरल खैर इसके डायरेक्ट भी होते हैं, पर एक्चुअली किसी और टॉपिक के साथ एसोसिएट करते भी होते हैं तो साथ साथ। तो चलो this is progressions. Next is permutation combination.
इस टॉपिक का जो मैंने स्कूल की कॉपी में बेस बनवा दिया है वो बिल्कुल याद रखना, अगर मेरी बात को ध्यान से समझो, that is actually total proper gold classes हैं, वो वैसे ही चाहिए अंडरस्टैंडिंग जैसे मैंने उसमें बताई कि राइट तरीके से स्टोरी बिल्ड करो। उसके क्वेश्चंस हमारे कंपटीशन तक नहीं फंसते। इसमें बहुत ही छोटा सा पोर्शन जो कि मेंस में भी नहीं आता, मतलब बिल्कुल बहुत ही छोटा सा पोर्शन जो कि रेयर केस में एडवांस में आ जाता है, केवल वो डिस्कस करने का बचा है, विच इज वेरी लेस। पर इस पे भी क्लासेस होंगी साथ साथ। तो परमुटेशन कॉम्बिनेशन जो है उसमें बहुत कम काम होना है कंपटीशन मैच में ही। So this would be the complete process. बिल्कुल इसमें ध्यान रखना कि इसमें जब असाइनमेंट्स आएंगी तो वो मुझे कंप्लीट चाहिए साथ साथ। परमुटेशन कॉम्बिनेशन में भी मेन असाइनमेंट्स आएंगी, पर इसमें थ्योरी की एक दो क्लासेस होंगी साथ साथ। Next would be probability. Probability हमने अभी नहीं करना। क्यों नहीं करना? क्योंकि प्रोबेबिलिटी एक्चुअली एक कंप्लीट टॉपिक है जिसका कुछ पोर्शन अभी हमने इलेवेंथ में करा है, कुछ ट्वेल्थ में है। तो प्रोबेबिलिटी कंप्लीटली जब ट्वेल्थ का हो जाएगा तो वो पूरी पिक्चर बनेगी। तो इसलिए प्रोबेबिलिटी में हमने अभी कुछ नहीं करना। प्रोबेबिलिटी जो हमने करा, बस कभी मैं इतने ही पोर्शन पे I would if, if time would permit, तो इतने ही पोर्शन का टेस्ट होगा। तो इसके बाद है limits. Limits में एक्चुअली जो हमने स्कूल के syllabus में करा उसके बियॉन्ड अभी बहुत कहानी और है। मतलब अभी हमने limits को सॉल्व करने का एक तरीका बनाया, इन्हीं limits को सॉल्व करने के थ्री मेथड्स और होते हैं। तो अब जब जैसे जैसे बताया जाए वो साथ में हम लोग उसको पैरेलली वाइंड अप करेंगे उन नए मेथड्स को भी। एक्चुअली यहां पे थोड़ा, थोड़ी सी गड़बड़ क्या है कि यहां पे थोड़ा सा रोल है ट्वेल्थ में क्लास में करे जाने वाले डिफरेंशिएशन का। डिफरेंशिएशन का थोड़ा सा रोल है। तो जब मैं limits कराऊंगा ना, जब मैं limits कराऊंगा, हम लोग करेंगे limits, अभी इलेवेंथ में भी करेंगे, पर बीच-बीच में से कुछ क्वेश्चंस मैं बोल दिया करूंगा कि ये अभी छोड़ दो, तो वो अभी के लिए छोड़ देना। पर इस रीजन से हम limits अभी छो-, इसलिए नहीं छोड़ देंगे क्योंकि थोड़ा सा डिफरेंशिएशन का इन्वॉल्वमेंट है। जहां जहां पे लगा कि ऐसी कोई गड़बड़ बहुत ज्यादा हो रही है तो वो मैं अभी छोड़ने के लिए बोल दूंगा। तो this would be the complete journey जो हमने अब ट्रैवल करनी है कंपटीशन के लिए। तो इसमें एक्चुअली जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ना, वो बिल्कुल ध्यान में रखना, वो ये फर्स्ट टू है। तो जब अगर मान लो इलेवेंथ में कंपटीशन बैच, अगर मान लो एक ऑफलाइन क्लास में मेरे पास ही अगर बनता था, तो हम लोग केवल ये दो टॉपिक्स करते थे। तो अब की बार the task is to do These seven topics, seven eight topics, ये हम लोग एट टॉपिक्स करेंगे जो कि ऑफलाइन क्लास के कंपैरिजन में फोर टाइम ज़्यादा टास्क है। तो वो होगा कैसे कि अगले थ्री मंथ्स बिल्कुल राइट तरीके से डिसिप्लिन में रहना, जो जो काम मिलता है वो काम कंप्लीट रखना। क्लास अटेंड करी, असाइनमेंट आई, असाइनमेंट टाइम पे अटेंड करी, असाइनमेंट की डिस्कशन में देखा कि कहाँ कहाँ पे फंसते हो, उसको फिर से रिकॉल करा, अपने हाथ से लिख के देखा कि अब मेरा हो जाएगा। उसके बाद उस पूरी प्रोसेस को हमने चेक कहाँ पे करा, जब टेस्ट में अटेम्प्ट करा। तो टेस्ट वाला प्रोसेस कंप्लीटली हमें बताता है कि अभी हमारी स्टैंडिंग कहाँ पे है। उसमें ब्लॉक हुए तो भी वरिड होने की जरूरत नहीं, उसी बात का आगे फिर से टेस्ट होना है, टेस्ट की डिस्कशन भी होनी है। तो ये ग्रेजुअली हमारी जब राइट तरीके से ग्रिलिंग शुरू होती है ना, तो हमारा सोचने का पैटर्न बिल्कुल ही ब्रॉडन हो जाता है। तो अब से लेके नेक्स्ट थ्री मंथ्स तक की जो जर्नी है वो इसलिए बहुत इंटरेस्टिंग है, तो बहुत मज़ा आने वाला है। पर अकेली अकेला जो गड़बड़ वाला जोन है वो ये कि अपने माइंड में किसी भी तरह का इफ एंड बट मत लाना। ये ये अपना लाइफ का काम है। हमने जो अब जिस तरीके से हमारे माइंड की एक्सपेंशन होगी उसको एक्सेप्ट करने की करना, क्योंकि मैं पहले से बता रहा हूं कि हर दिन जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो हमारा माइंड हमें रोकेगा कि नहीं नहीं ये ये वाला क्वेश्चन तेरे से नहीं होगा। तो उस प्रोसेस को ब्रेक करना is actually the real fun, कि हमने अपने आप को अंदर से राइट तरीके से पुश करना है कि नहीं भाई मेरे से होगा, और अगर नहीं होगा तो तो भी ट्रबल नहीं। उसके बाद जो डिस्कशन में जैसे मैंने बताया होगा उसको नोट करो, उसके बाद देखो कि क्या अब बोल पा रहे हो, क्योंकि अब वो डिस्कशन को फिर से अटेंड कर सकते हो तो उसको फिर से नोटिस करो। तो यू वुड बी सरप्राइज कि जब उस तरह का क्वेश्चन टेस्ट में आएगा तो आप लोग हैंडल कर पाओगे। एक्चुअली जो सीक्रेट बात है वो पता है क्या, जैसे हमने इतना सुना होता है कि iit ऐसा iit वैसा, कि इतना टफ और इतना कुछ, तो एक्चुअली ऐसा है नहीं, बहुत बेवकूफ़ बनाया हुआ है। तो हम सुनते हैं ना कि इतने लाख बच्चे एग्जाम दे रहे हैं, मान लो ट्वेल्व लाख दे रहे हैं या फिफ्टीन लाख दे रहे हैं। एक्चुअली जो राइट तैयारी कर रहे होते हैं वो बच्चे वन लाख भी नहीं होते, वन लाख बच्चे भी नहीं होते जो कि एक्चुअली तैयारी कर रहे होते हैं, बाकी इलेवन लाख एक्चुअली ड्रामा कर रहे होते हैं। तो अब हमने अगर जो राइट तैयारी करने वाले बच्चे हैं वो वन लाख है, तो अब उन वन लाख में जिसकी राइट तैयारी है उसका अपने आप ही रैंक बहुत बढ़िया है। इनफैक्ट वन लाख भी मैंने ज़्यादा बोला, फिफ्टी थाउजेंड है। फिफ्टी थाउजेंड बच्चे होते हैं जो कि एक्चुअली राइट तरीके से प्रिपरेशन कर रहे होते हैं, फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड। जो उससे पीछे की परसेंटाइल है वो बिल्कुल भी काम की नहीं है। जैसे हम लोग समझो कि नाइन्टी परसेंटाइल के जो नीचे वाले नंबर हैं वो सारे वो बच्चे हैं जिनको एक्चुअली या तो पता नहीं चला या उनके साथ बिल्कुल ही धक्का हो गया प्रिपरेशन के नाम पे।
तो अदरवाइज जिस बच्चे का थोड़ा स्कोर खराब जोन में है वो समझो कि 95 परसेंटाइल वाले जोन में है, तो उसके ऊपर की परसेंटाइल ये बिल्कुल सारे वो बच्चे हैं फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड के नीचे वाले बच्चों की तो मतलब बिल्कुल ही अलग जोन में चले गए। तो इसलिए रैंक लेना कोई बहुत बड़ी गेम नहीं है। जितना बताया गया होता है ना, जितना अगर उस पर सर्च करना शुरू कर दो गूगल पे कि how to prepare for IIT, when to prepare for IIT, तो बहुत बेवकूफ़ बनाया हुआ है। दूसरी बात कि जो अलग-अलग कॉरेस्पॉन्डेंस नोट्स हैं, जितने भी कुछ कॉरेस्पॉन्डेंस नोट्स हैं, इतने इतने इंस्टीट्यूट्स हैं, उनमें से किसी का कुछ नहीं देखना, कुछ नहीं देखना अभी, मतलब काफ़ी काफ़ी टाइम तक बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि सारी गड़बड़ क्या होती है कि हमें IIT के नाम पे इतनी नॉइज मिलती है ना कि हमें समझ नहीं आता कि हमें कहाँ पे रुकना है। तो it is very easy to make you panic, तो which you don't have to. You just have to understand the basic principle on which the paper has been set, कि एक बच्चे का दिमाग कितना चलता है और उसका दिमाग चल पा रहा है कि नहीं चल पा रहा है इन न्यू न्यू क्वेश्चन, वो चीज़ हो पा रही कि नहीं हो पा रही। तो मेन काम क्या है जो हमने रेगुलर syllabus में बिल्ड करा, that is the art of problem solving. तो पूरे पेपर का प्रीमाइस एक्चुअली एग्जैक्टली इसके ऊपर बेस्ड है, and I am doing this for the last 22 years. तो इसलिए चुपचाप जो कहा जाए बस उसको फॉलो करो। तो Next 3 months जो जो हम काम करते हैं बस प्रॉपरली वो फॉलो करो, उससे नहीं बचना। तो उसके बाद जो कुछ भी जो आगे जो प्रिपरेशन का जो प्रोसेस है that is my responsibility. पर जो जो काम मिले अभी उसको नहीं छोड़ना, उसमें नखरे करे तो फिर कोई कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि सारा जो सारा गेम चेंजर है that is not me, that is you. मैंने केवल बताना है कि यहां से दिल्ली जाने का रास्ता ये है, जाना खुद है, जाना खुद है। यहां से मैं बताऊंगा कि अगर लुधियाना पहुंचो, लुधियाना से आगे जाओ, तो वो जर्नी जो आगे की जो ट्रैवल करने की है वो खुद करनी है। मान लो अगर हमने दिल्ली से अगर बॉम्बे जाना है तो मैं पूरा रोड मैप बना के दूंगा कि यहाँ से यहाँ जाना है, फिर यहाँ से यहाँ जाना है, यहाँ पे ढाबा आएगा, यहाँ से चाय पीनी है। तो एग्जैक्टली वो प्रोसेस सारे का सारा हमें बना होगा। पर बच्चे गड़बड़ क्या करते हैं कि उनको ये समझ नहीं आता कि चलना खुद है, तो उससे नहीं बचना। तो अगर उससे नहीं बचोगे ना तो फिर कोई ट्रबल नहीं आनी। मतलब अगर if you are targeting even rank 1, तो हम अगले 3 महीने के एंड तक आते आते उस जोन तक आए हुए होंगे, उस रिगर तक काम कर रहे होंगे। तो इसलिए चुपचाप जो काम मिले it has to be followed. तो चलो अब अभी ऑनवर्ड जो टॉपिक शुरू है that is straight lines. तो अभी पहला काम क्या करना है कि स्ट्रेट लाइंस का जो हमने स्कूल के syllabus में काम करा, स्कूल के syllabus वाली जो क्लासेस हैं, पहले उनको फटाफट गो थ्रू कर लो। फिर स्ट्रेट लाइंस की, स्ट्रेट लाइंस में हमने ये करा हुआ पहले से स्ट्रेट लाइंस में ना, देखो straight lines lecture 1, lecture 2, lecture 3, 4, 5 और ये 6। तो स्ट्रेट लाइंस में जो एट्थ क्लास से, एट्थ क्लास से एक्चुअली कंपटीशन वाला काम शुरू है, एट्थ से कंपटीशन वाला काम शुरू है। इसको कैसे हैंडल करना है इस पे अभी साथ-साथ एक नेक्स्ट वीडियो बनेगा। पर पहला काम क्या है कि जो पहली 8 क्लासेस में जो मैंने अंडरस्टैंडिंग बताई वो बिल्कुल अपना राइट बेस है। तो I am giving you a day, कल, कल से शुरू करेंगे कि एग्जैक्टली कंपटीशन वाला काम क्या करना है, कैसे करना है। तो इसका अब अलग से व्हाट्सएप ग्रुप बनेगा आप सबका, तो जो जो काम मिलेगा, जो जो प्रोसेस होगा वो अब ऑनवर्ड्स वहां पे आना शुरू होगा। तो एग्जैक्टली पहला काम अभी क्या करना है कि स्ट्रेट लाइंस की जो ये फर्स्ट 8 क्लासेस हैं मुझे ये रिवाइज चाहिए। तो ऐसे प्रिपेयर करो जैसे कि कल इसका टेस्ट हो, एंड वाली क्लासेस से शुरू हो। और इन वाली क्लासेस में आप देखो पॉसिबिलिटी क्या है कि इसको फॉरवर्ड कर सकते हो, असाइनमेंट वाले क्वेश्चंस देखो, उसके बाद देखेंगे कि एक्चुअली जो इसके बाद की जर्नी है वो कैसी है और बहुत इंटरेस्टिंग है। चलो अब शुरू हो जाओ आज से रिवाइज करना, एंड ऑल द बेस्ट।